अब ये बिरेस्पती का जो है राशी परिवर्तन है और ये राशी परिवर्तन एक मई को होने वाला है ये मेश राशी से और ब्रस राशी के अंदर जाने वाले हैं तो अभी भी आपके बिरेस्पती बहुत अच्छे हैं अच्छे चल रहे हैं चोते हिस्तान में कुछ कुछ तो उत्पन करते हैं लेकिन यस और ख्याती ये बढ़ाते हैं प्रोपर्टी में ब्रद्धी करते हैं और माता के सुख में ब्रद्धी करते हैं यहां से बैटे हुए अभी वर्तमान में जो ब्रेहस्पती हैं पदोनती राज्य में कोई नई नियुक्ती या कोई नई नोक्री का प्रावधान इसके अंदर सामने ये ले करके आएंगे राजनेताग हैं तो वो भी अपने ब्रद्धी को प्राप्त होते हैं बाकी यहां पर बैठे हुए ब्रहस्पती आपके रोग को रिंग को इनको जो है सुधारते हैं और सुबकारियों के अंदर खर्चा ये करवाते ह लेकिन अब ये बदलने वाले हैं और ये बदल करके और आपके चतुरत स्थान से पंचम स्थान में चले जाएंगे तो पंचम स्थान में ब्रसराशी के होंगे तो जितने भी पढ़ने वाले हैं बिद्यारती हैं किसी का इंटर्विव है किसी का रिटिन टेस्ट है वो इस संतान होना है उन मैलाओं को संतान की प्राप्ती भी हो सकती है और संतान की प्राप्ती के साथ साथ पुत्र रतने की प्राप्ती की संभावनाएं बढ़ जाती है यहां से बैठकर के नवम स्थान को देखते हैं नवम स्थान आपके भागे पृद्धी कहा है तो भागे में प विचार आपके होंगे, धार्मिक यात्राएं भी आपकी होंगी, और कर्म के ख्षेत्र में भागे से संबन्द जुड़ी होई यात्राएं भी जहां तक हो सके विदेश यात्रा भी आपकी जो है, वो संबह होगे, अब ये बिरेश्पती एकादस इस्थान के उपर भी जो है चाचातावों से अच्छा तालमेल जो है, आपका हो सकता है, तो ये बिरेश्पती इस प्रकार का परिणाम आपको देंगे, बिरेश्पती की एक द्रस्टी आपके लगन के उपर भी जा रही है, तो लगन आपका मन होता है, आपकी बुद्धी होती है, तो बुद्धी को स इतने भी परिणाम हैं वो सुखद होंगे और आपके अनुकूल होंगे ये जानकारियां बिरेस्पती की हमने दी बाकी बिरेस्पती जब परिवर्तन होगा आगे तो उसके परिणाम भी आपको आगे मिल जाएंगे बाकी और जानकारियों के लिए इन नमरों से संपर्क करके कारियले से अपाइंटमेंट ले करके और जो भी कुछ आप जानना चाहते हैं वो जान करके लाव उठा सकते हैं नमस्कार